Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी सबसे अच्छी video editor ऐप के बारे में, जो बहुत ही इजी तरीके से आप उसको यूज़ कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं हम प्ले स्टोर पे और उस ऐप को क्या कर लेते हैं हम इंस्टॉल। तो आपको, आप यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट में वीडियो एडिटिंग ऐप करके है, उसको उसको देखनी है। ये इसी ऐप को हमें क्या करनी है, इंस्टॉल करनी है गूगल प्ले स्टोर से। तो हम चलते हैं गूगल प्ले स्टोर पे। आपको करनी है प्ले स्टोर पे क्लिक। तो इससे पहले मैं आपको इस एडिटर के बारे में बता देती हूँ। ये एडिटर इस तरीके से ओपन होगा। देखिए इसमें एडिटर है, मर्ज है और स्लो मोशन है, माई वीडियोस है। ये इस तरीके से ये ओपन होगा। तो चलिए चलते हैं, हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं पहले। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारे वीडियोस, फ़ोटोज़ एंड ऑल है यहाँ पे। ये सारे फ़ोटोज़ हैं यहाँ पे, कैमरे में जितने फ़ोटोज़ थे ये सारे। है। ये आप यहाँ से देख सकते हो। फिर इसका नेक्स्ट प्रोसेस क्या होता है, आपको जो भी फ़ोटो क्लिक करनी है उसको सिलेक्ट करनी है, उस पर क्लिक करनी है और उस पर नेक्स्ट करनी है। फिर ये आपका एडिटर में आ जाएगा। अब यहाँ पे मैं बताती हूँ, देखिए यहाँ पे और अगर किसी फ़ोटो को डालनी है तो और दूसरे फ़ोटो को भी हम डाल सकते हैं, एक साथ कई फ़ोटो या वीडियो डाल सकते हैं। तो दूसरा फ़ोटो हमने सिलेक्ट किया है ये। अब इस पे क्या करनी है, नीचे में दिया है सेटिंग्स, उस पर बारी बारी से हम उसका ट्यूटोरियल बताएंगे। पहला वाला सेटिंग्स दिया है वो उसका साइज़ है कि आप वीडियो को कौन से साइज़ में चाहते हो। तो ये हॉरिजॉन्टल इसमें छोटा दिखेगा। एक और जिससे मैं अभी एडिटिंग कर रही हूँ वो है वर्टिकल। इसके बाद आप देख सकते हैं दूसरा है वो क्या है, जो कैंची जैसे दिख रहा है वो क्या है, आपका ड्यूरेशन को काटने का है। तो अगर कुछ वीडियो आपको पसंद नहीं है तो आप उसको डायरेक्ट वहाँ से काट सकते हो। तीसरा है जूम, उससे आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे डायरेक्टली फ़ोटोज़ को जूम कर सकते हो। ध्यान रखना वीडियो आपका जूम नहीं होता।
यहाँ से आपका फ़ोटो जूम हो जाएगा। अगर इसको सेव करना चाहते हो तो राइट क्लिक करनी है ऊपर पे, अगर नहीं चाहते तो वहाँ पे क्रॉस कर देनी है। फिर आपका आएगा रोटेट। आप नीचे में दिया है ब्लू, उस पर रोटेट कर सकते हो। अगर आपको सही करनी है सेव तो आप पे राइट क्लिक कीजिए, नहीं तो क्रॉस। फिर हम देखते हैं यहाँ पे म्यूज़िक, म्यूज़िक में आते हैं। यहाँ पे दिया है इजी मोड, वहाँ पे जाएंगे आप। तो यहाँ पे दिया है रिमूव ओरिजिनल साउंड, मीन्स अगर आप ओरिजिनल साउंड को रिमूव करना चाहते हो, कुछ दूसरा साउंड ऐड करना चाहते हो तो रिमूव ओरिजिनल साउंड पे क्लिक करनी है। अगर आप दूसरा म्यूज़िक डालना चाहते हो तो ऐड म्यूज़िक। फिर यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे ऐड म्यूज़िक पे डाल के आप क्या कर सकते हो, आपके फाइल में जो म्यूज़िक होगा उसको आप डाल सकते हो। यहाँ से आप म्यूज़िक डाल सकते हैं।
टाइम।
फिर हम अब आते हैं यहाँ पे, ये म्यूज़िक का ही है। म्यूज़िक के बारे में बता रहा है कि आप म्यूज़िक कौन कौन से वीडियो के साथ म्यूज़िक डाल सकते हो। अब इसके बाद हम आते हैं, ये यहाँ पे सब टाइटल है। मीन्स अगर आप कुछ लिख के वहाँ पे डालना चाहते हो तो यहाँ पे आएगा। मीन्स जैसे हम यहाँ पे कुछ भी लिखते हैं, ये हेलो या फिर ओके हेलो ही लिखते हैं, वहाँ से आप ऊपर से उसको रोटेट कर सकते हो या फिर क्रॉस करके उसको डिलीट कर सकते हो। अब हमें क्या करनी है, इसको जो लिखा है हेलो उस पर सेटिंग करनी है। तो आपको फॉन्ट पे क्लिक करनी है, यहाँ से कलर चेंज कर सकते हो और कलर चेंज हो जाने के बाद आप फॉन्ट में क्या कर सकते हो, फॉन्ट करके उसके जो लेटर्स हैं उनको, उनके डिज़ाइन को आप चेंज कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं, ये हेलो को पहले यहाँ से आप डायरेक्टली चेंज कर सकते हो। यहाँ पे लिखते हैं बेबी, ओके। Then अब जानी है हमें उसको आप टच करके उसको एडजस्ट कर सकते हैं। फ़ॉन्ट पे इसका देख लेते हैं कौन सा लेटर इसके लिए अच्छा है। फ़ॉन्ट सिलेक्ट करके क्या करनी है हमें, राइट क्लिक करनी है।
ये प्रोसेस हो जाने के बाद हमें क्या करनी है, यहाँ पे देखते हैं हम जो बेबी लिखे हैं वो वहाँ पे एडजस्ट हो गया है। अब हमें जानी है पिप पे। अब देखते हैं यहाँ पे कोई एक फ़ोटो जिसको हमें पिप करानी है, तो कोई एक फ़ोटो हम सिलेक्ट करते हैं। जैसे इस फ़ोटो को मैं सिलेक्ट करती हूँ, एक फ़ोटो सिलेक्ट करती हूँ। फिर इसको क्या करनी है, आप क्रॉप्ड कर सकते हैं। फिर इसको क्या करनी है, पिप करानी है मुझे। फिर इसको मैं अब देखिए इस फ़ोटो के साथ मैं इसको पिप करा रही हूँ। ये आप देख सकते हैं, आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। फिर अगर ये एडजस्ट हो जाएगा तो उसके बाद क्या करनी है, आपको यहाँ पे राइट क्लिक करनी है। फिर ये आपका सेव हो जाएगा, ये आपका सेव हो गया। फिर इसके बाद न्यू आपका सेटिंग आता है, वो है फ़िल्टर। फ़िल्टर में आप कलर चेंज कर सकते हो। यहाँ पे देखिए अलग-अलग फ़िल्टर्स दिए हुए हैं, आपको जो अच्छा लगे वो आप यहाँ से चूज़ कीजिए एंड सिलेक्ट कीजिए। फिर ऊपर में जो राइट क्लिक है उस पर राइट क्लिक कीजिए। बहुत ही सिंपल एंड इजी तरीके से इस ऐप में आप एडिटिंग कर सकते हो। फिर उसके बाद इसमें क्या दिया है कि आल, आल जो सेटिंग्स है उसको फ़िल्टर करना है या फिर जो आप पिप किए हो उसको फ़िल्टर, तो वहाँ से आप सिलेक्ट करना। ये ट्रांजिशन में क्या होता है, आप जो फिल पिप किए हो उसको यहाँ पे फ़िल्टर किया जाता है। उसके बाद आपका ऑप्शन आएगा नेक्स्ट। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है, यहाँ पे स्पीड का है। यहाँ पे हमने कोई वीडियो नहीं लिया है अभी क्योंकि हम फ़ोटोज़ लिए हैं तो उसका स्पीड हम बढ़ा नहीं सकते। इसके बाद आता है रिवर्स का, वो भी नहीं कर सकते। ये माइक का है, आप इसमें क्या कर सकते हो, अपना ओरिजिनल वॉइस डाल सकते हो। मीन्स जो आपका वीडियो में जो वॉइस आया है रिकॉर्डिंग के टाइम उसको आप डिलीट कर सकते हो और आप कुछ दूसरा यहाँ पे वॉइस डाल सकते हो। मीन्स अभी मैं जो रिकॉर्डिंग के टाइम कर रही हूँ वो क्या है, मैं इस इसी का यूज़ कर रही हूँ। इसका जो ओरिजिनल वीडियो था, ओरिजिनल वॉइस था, उसको मैंने ऑफ़ किया है म्यूज़िक में जाके और यहाँ से मैंने क्या किया है, इसका न्यू वॉइस रिकॉर्ड किया है। तो आप यहाँ से क्या कर सकते हो, वॉइस को रिकॉर्ड कर सकते हो और ऊपर में जो साउंड सिस्टम है दिया है उसको आप ज़ीरो रखना और जो माइक का साइड है उसको आप हंड्रेड परसेंट रखना। जो माइक है वो अभी का वॉइस है। तो आशा करती हूँ कि आपको ये समझ आ गया होगा। आप देख सकते हैं। फिर इसके बाद आपको क्या करनी है, सारे सेटिंग्स एक एक बार और चेक कर लेनी है, कुछ छूटा तो नहीं। रोटेट देख लीजिए। फिर आपको क्या कर देनी है, ऊपर में जो थ्री डॉट्स दिख रहे हैं शेयर करने का, उस पर आप क्या करेंगे, टच करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, इंपोर्ट हो जाएगा। तो वहाँ पे टच करेंगे तो यहाँ पे आएगा। तो आपको क्या करनी है, फोर एट ज़ीरो पी है उस पर करनी है। ये आपका एक्सपोर्ट हो गया। तो जो ऊपर में है वो हमारा अभी का वीडियो है, वो सेव हो गया है, मीन्स एडिट हो गया। उसको चलिए चालू करके देख लेते हैं। ये आपका वीडियो है, ये आप चालू हो गया। तो आशा करती हूँ आपको ये समझ आ गया होगा इस वीडियो एडिटिंग के बारे में। ये video editor सबसे इजी, सबसे बेस्ट video editor है। ये बहुत ही कम स्पेस लेता है, ये ज़्यादा एमबी का नहीं है। इसको डाउनलोड करके आप क्या कर सकते हो, इंस्टॉल करके आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसको डाउनलोड करने का भी बहुत आसान तरीका है, इसमें ज़्यादा कुछ सेटिंग नहीं करना पड़ता, मीन्स आप इसको इंस्टॉल करके डायरेक्ट यूज़ कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं हम इसको इंस्टॉल करने के बाद आपको मैं बताती हूँ कि इसमें क्या करना होगा। तो आपको कुछ नहीं करना, आपको जानी है सिर्फ प्ले स्टोर पे, क्योंकि ये वीडियो मैंने पहले से ही डाउनलोड कर चुका है इंस्टॉल, तो इंस्टॉल मुझे नहीं करना है आपको, बट इंस्टॉल करनी है इसको। यहाँ पे आप लिखेंगे video editor, फिर यहाँ पे सॉरी मैं ऑफलाइन थी, ऑन करनी है। फिर उसके बाद क्या करनी है, यहाँ पे video editor आएंगे ये सारे। तो जो ब्लू वाला दिख रहा है वो आपका है video editor. इसको मैं इंस्टॉल कर चुकी हूँ, इसको ओपन करनी है। ओपन करने के बाद ये क्या हो जाएगा आपका, ये पेज डायरेक्टली कैसा खुलेगा, जैसे सिक्स फोल्डर में खुला था वैसे ये ओपन होगा।